सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार, स्वागत है आपका Saral Sanskrit Sugam Sanskrit पे और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। आरपीएससी ने फर्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता का विज्ञापन जारी कर दिया है। निश्चित रूप से आपको अभी तक पता चल गया होगा। 28 तारीख को इसकी Vacancy आई थी। तो कुल 6000 पदों पर ये आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। 5 मई से और 4 जून तक का समय दिया गया है भरने के लिए। इसके अतिरिक्त बहुत सारी डिटेल्स जो किसी भी Vacancy से संबंधित होती है इसके अंतर्गत दी गई है। अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग पद हैं। तो ये जो विज्ञापन है ये आप या तो आरपीएससी की साइट से डाउनलोड कर लीजिए और इसको अच्छे तरीके से पढ़िए। जिस भी सब्जेक्ट के आप विद्यार्थी हैं तो सारी जानकारी आप इस विज्ञापन से ही जुटा सकते हैं। दूसरा, अगर आप संस्कृत के विद्यार्थी हैं तो हम संस्कृत की बात करेंगे कि कुल एक सौ चौरानवे पद संस्कृत के लिए आए हैं Vacancy में। तो काफ़ी अच्छे पद हैं, पिछली बार से भी ज़्यादा हैं। पिछली बार एक सौ छप्पन पोस्ट आई थी संस्कृत की। अब इसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशंस चाहिए, एक बार थोड़ी सी बात इसके विषय में भी हम कर लेते हैं। देखिए, School lecturer के लिए आपका एमए होना आवश्यक है, अर्थात मास्टर्स आपने संबंधित विषय में कर रखा हो। जैसे कि अगर आपको संस्कृत से आप फॉर्म भर रहे हैं तो संस्कृत में आपने एमए कर रखा हो। इसके अतिरिक्त बीएड होना आपका आवश्यक है। कोई भी आरटेट टेट लेवल का एग्ज़ाम इसके लिए नहीं चाहिए। तो केवल अगर आपने एमए और बीएड कर रखा है तो आप इसके लिए क्वालिफाइड हैं, आप ये Vacancy के लिए अपना फॉर्म भर सकते हैं। दूसरी बात करें एज की, एज के विषय में विद्यार्थी बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो एज जो इसमें मिनिमम रखी गई है वो है 21 वर्ष और मैक्सिमम रखी गई है 40 वर्ष। इसमें भी कुछ कैटेगरीज में छूट दी गई है, जैसे राजस्थान के जो एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं उनको 5 साल की छूट दी गई है, अर्थात वो 45 वर्ष के हो गए हैं, 45 वर्ष तक फॉर्म भर सकते हैं। दूसरी कैटेगरी है एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस महिला की, तो महिला को 10 वर्ष की छूट दी गई है। अगर आप राजस्थान के एससी, एसटी, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस महिला में आते हैं तो आप अगर 50 वर्ष के नहीं हुए हैं, 50 वर्ष आपका पूर्ण नहीं हुआ है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। तीसरी कैटेगरी है जनरल वुमेन की। जनरल महिला जो है, सामान्य महिला, उसको 5 वर्ष की छूट दी गई है, तो आप 45 वर्ष तक फॉर्म भर सकते हैं। और विडो और डाइवोर्सी जो महिलाएं हैं उनके लिए कोई एज लिमिट नहीं रखी गई है, आप कभी भी फॉर्म भर सकते हैं। तो राजस्थान के विद्यार्थियों के लिए ये है, जो राजस्थान से बाहर के विद्यार्थी हैं वो राजस्थान में जब फॉर्म भरेंगे तो जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे और जनरल कैटेगरी में एज लिमिट जो है वो है चालीस वर्ष। तो आप इक्कीस से और चालीस वर्ष के बीच में अगर आपकी आयु है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। स्कीम और सिलेबस की बात करें कि किस तरह का परीक्षा का पैटर्न रहता है तो इसमें कुल साढ़े चार सौ अंक की परीक्षाएं होती हैं। देखिए इधर ही थोड़ा सा देख लेते हैं, कुल साढ़े चार सौ अंक के पेपर होंगे जिसमें कि दो पेपर सम्मिलित हैं। एक फर्स्ट पेपर है जो कि जीके का होगा और दूसरा है सब्जेक्ट का। फर्स्ट पेपर जनरल स्टडीज़ है, इसमें पांच भागों में इसको विभाजित किया गया है। ये डेढ़ घंटे का पेपर होगा, पिचहत्तर प्रश्न इसके अंतर्गत पूछे जाएंगे। एक प्रश्न दो अंक का होगा, अर्थात कुल डेढ़ सौ नंबर का ये पहला वाला प्रश्न पत्र होगा। इसमें राजस्थान की हिस्ट्री और इंडियन हिस्ट्री पूछी जाएगी, स्पेशली इंडियन नेशनल मूवमेंट से संबंधित। इसके अतिरिक्त इसमें रीजनिंग, सेकेंडरी लेवल का स्टेटिक्स, मैथमेटिक्स सेकेंडरी लेवल का और लैंग्वेज एबिलिटी, हिंदी और इंग्लिश ये दोनों लैंग्वेज होंगी। तीसरे पार्ट में करंट अफेयर्स इसके अंतर्गत आएंगे, तो इसमें करंट अफेयर्स नेशनल लेवल के आएंगे, जो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हैं वो इसके अंतर्गत आएंगी। चौथा पार्ट है जनरल साइंस, इंडियन पॉलिटी और ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। और पांचवा पार्ट इसमें रहेगा educational management, educational scenario in Rajasthan and compulsory education act. तो ये पांच पार्ट इसके मोटे-मोटे तौर पर विभाजित किए गए हैं। इसका डिटेल्ड सिलेबस भी होता है जो कि आपको जल्द ही वेबसाइट पर उपलब्ध हो जाएगा। आप पहले के जो दो हज़ार अठारह वाली Vacancy थी जिसका कि एग्ज़ाम हुआ था दो हज़ार बीस में, आप उसका देख सकते हैं सिलेबस डिटेल के लिए। लगभग वही सिलेबस रहता है, कोई अगर, अगर चेंज होता है तो एक आध टॉपिक चेंज होते हैं। तो आप डिटेल अगर जानना चाहते हैं तो दो हज़ार अठारह का सिलेबस है फर्स्ट और सेकंड पेपर के लिए, वो देख सकते हैं। दूसरा जो सब्जेक्ट का पेपर है, सारे सब्जेक्ट्स की ये बात कर रहे हैं। सब्जेक्ट के पेपर में चार भागों में ये विभाजित है। पहला knowledge of subject concern senior secondary level अर्थात ट्वेल्थ लेवल के कुछ टॉपिक्स आपके सिलेबस में होंगे। दूसरा है पार्ट ग्रेजुएशन लेवल का सब्जेक्ट पूछा जाएगा। तीसरे में पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का पूछा जाएगा। और जो चौथा भाग है वो है एजुकेशनल साइकोलॉजी से संबंधित, पेडागॉगी से पेडागॉजी से संबंधित teaching learning material, use of computer and information technology in teaching learnings. तो वो ही सिलेबस है जो कि पिछली बार की Vacancy में भी था। तो संस्कृत का जो डिटेल सिलेबस है उसकी बात हम कर चुके हैं चैनल पर, उसका एक वीडियो है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहाँ से संस्कृत का जो सिलेबस वाला वीडियो है वो देख सकते हैं। उसमें हमने पुस्तक से संबंधित बहुत सारी बातें की हैं, पूरा एक रणनीति है कि संस्कृत विषय से किस प्रकार तैयारी करें, तो उसके लिए आप वीडियो देख सकते हैं। ये जो दोनों पेपर हैं इनमें से पहला पेपर डेढ़ घंटे का होगा, इसमें डेढ़ सौ अंक का होगा, पिचहत्तर प्रश्न आएंगे। दूसरा पेपर तीन घंटे का होगा, इसमें आएंगे डेढ़ सौ प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न दो अंक का है, इसलिए ये हो जाएगा तीन सौ अंक का। तो कुल मिलाकर साढ़े चार सौ नंबर के ये होंगे। नेगेटिव मार्किंग भी इनमें अप्लाई है। नेगेटिव मार्किंग के लिए वन थर्ड नंबर कटेगा, अर्थात आपने अगर एक प्रश्न गलत कर दिया तो आपका वन थर्ड नंबर काट लिया जाएगा। दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है और इस बार जोड़ी गई है वो ये है कि इन दोनों ही सब्जेक्ट में अलग-अलग चालीस परसेंट नंबर लाना आपको अनिवार्य है। इससे पहले राजस्थान के एग्ज़ाम्स में जैसे टेट इत्यादि में ये व्यवस्था है कि कुछ मिनिमम रखा जाता है, लेकिन जो इस तरीके की प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उनमें राजस्थान में ये क्राइटेरिया नहीं है। लेकिन आपको ध्यान रखना है, इस बार आपको फर्स्ट पेपर में अलग से चालीस परसेंट आपके नंबर आने चाहिए और सेकंड में अलग आने चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे। उसके बाद फिर जो एक्स्ट्रा नंबर होंगे उनके आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगी। एससी और एसटी दो कैटेगरीज को पाँच परसेंट की छूट दी गई है, अर्थात उनके लिए जो मिनिमम नंबर्स रखे गए हैं वो हैं पैंतीस परसेंट। तो इससे क्या फ़ायदा और नुकसान होगा इसके विषय में हम बिल्कुल एक अलग वीडियो लेकर आएंगे जिस पे हम इस नए क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे। आगे चलते हैं, संस्कृत विषय में मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ या मेरी तरफ से आपके लिए क्या रहेगा, तो इसमें मुझे आपको बताना है कि संस्कृत के लिए चैनल पर एक प्लेलिस्ट है RPSC 1st grade school lecturer के नाम से, जिसमें कि 67 वीडियोस अपलोडेड हैं। आप चैनल पर जाकर इस प्लेलिस्ट से वीडियोस देख सकते हैं। देखिए, फर्स्ट ग्रेड में और सेकंड ग्रेड में बहुत सारे टॉपिक्स सेम हैं संस्कृत में, तो कुछ विषय ऐसे हैं जो कॉमन हैं तो उनको हमने प्लेलिस्ट में शामिल कर दिया है। इसके अतिरिक्त जो ऐसे विषय हैं केवल फर्स्ट ग्रेड के अंतर्गत आते हैं उनका अध्ययन भी हम चैनल पर कर रहे हैं। वीक में दो क्लासेस, एक क्लास, दो क्लास इससे संबंधित अभी तक अपलोड हो रही थी। अब चूंकि Vacancy आ चुकी है तो हम थोड़ा और स्पीड से फर्स्ट ग्रेड के टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो आप किस तरह से पढ़ सकते हैं उसके लिए आपको चैनल खोलना है। Saral Sanskrit Sugam Sanskrit चैनल पर जाइए, आप चैनल को टच कीजिए। वहाँ पर जैसे ही आप चैनल खोलेंगे वहाँ पर आपको videos, home, post, community, playlist इस तरह से बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है।
मैं बताती हूँ। देखिए, जैसे ही आप YouTube खोलते हैं, आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो यहाँ पर सब्सक्रिप्शन में जाकर अगर आपके पास चैनल है तो आप चैनल को खोलिए, व्यू चैनल कीजिए और यहाँ पर ये आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। इसमें आप प्लेलिस्ट पर जाइए। प्लेलिस्ट में आपको या तो आपको यहाँ पर प्रारंभ में ही इस तरह से दिखाई देगा या फिर आप इसको टच करेंगे तो नीचे बहुत सारी प्लेलिस्ट आ जाएंगी। उनमें से ये एक RPSC 1st grade की प्लेलिस्ट है जिसे आप जब ओपन करेंगे इस तरह से तो इसमें इसमें 67 वीडियोस ऑलरेडी एडेड हैं और आगे भी इसमें लगातार वीडियोस ऐड किए जाएंगे। तो आप इस प्लेलिस्ट से धीरे-धीरे करके अपने सारे टॉपिक्स कवर कर सकते हैं। अगर आपको कोई परेशानी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आप कोई विषय स्पेशली पढ़ना चाहते हैं तो आप बता सकते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो देखिए, जैसे ही आप यूट्यूब खोलते हैं, यूट्यूब पर जाइए, इधर सर्च कीजिए Saral Sanskrit Sugam Sanskrit. तो जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके पास चैनल आएगा। ये जो लोगो है चैनल का, इसे आप देख लीजिए। इस चैनल पर आपको टच करना है और टच करने के बाद जब आप इसको खोलेंगे तो व्यू चैनल का इस तरीके से ऑप्शन आएगा। उसमें आपको प्लेलिस्ट पर जाकर और फिर rpsc 1st grade की प्लेलिस्ट से अपने संबंधित वीडियोस देखने हैं। तो इस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी। अगर आप सीधा चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में ये सब नहीं खोज सकते तो आप जो ये वीडियो है इसके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स जहाँ पर होता है, इस तरीके का साइन होता है, आप उसको टच करेंगे तो नीचे डिटेल आएगी। वहाँ पर आपको rpsc 1st grade school lecturer इस प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा। जैसे ही आप इसको वहाँ पर टच करेंगे लिंक को, आप सीधा प्लेलिस्ट पर पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पर आप ये न, ना देखकर घबराएं कि ये तो सेकंड ग्रेड के वीडियोस हैं। मैंने वही वीडियोस इसमें एडिट किए हैं जो कि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोनों में कॉमन है। इसके अतिरिक्त जो स्पेशल वीडियोस हैं फर्स्ट ग्रेड से रिलेटेड वो धीरे-धीरे अपलोड किए जा रहे हैं। तो अलग से ये जो सारे वीडियोस हैं ये भी अपलोड किए गए हैं। आप अपनी तैयारी बिल्कुल शोर से प्रारंभ कर दीजिए। जो बचे हुए टॉपिक हैं वो भी आगे स्पीड में आप अपलोड किए जाएंगे विषय की तैयारी। इसके अतिरिक्त अगर आप RPSC 2nd grade जिसकी की vacancy आई हुई है ऑलरेडी उसकी भी तैयारी कर रहे हैं तो उसका तो हमने संपूर्ण पाठ्यक्रम के अनुसार पूरा अध्ययन कर लिया है, उसकी भी एक प्लेलिस्ट है, तो उस प्लेलिस्ट से आप देख सकते हैं सेकंड ग्रेड से रिलेटेड वीडियोस। इसके अतिरिक्त इतनी सारी देखिए, ये बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं जिसमें क्वेश्चन पेपर की भी प्लेलिस्ट है, NCERT की पुस्तक के अकॉर्डिंग भी हमने व्याकरण का अध्ययन किया है, संस्कृत शिक्षण से रिलेटेड प्लेलिस्ट है, अलंकार हैं, संस्कृत साहित्य है, REET के लिए कुछ स्पेशल वीडियोस हैं, काव्यशास्त्र के वीडियोस हैं, भाषा विज्ञान के वीडियोस हैं, दर्शन के वीडियोस हैं, लौकिक साहित्य के, वैदिक साहित्य के, Test Series के वीडियोस हैं, कुछ ट्रिक्स से रिलेटेड वीडियोस हैं ट्रिक्स भंडार में, छंद के वीडियोस हैं, संस्कृत व्याकरण के जो कि लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार हमने डिटेल में पढ़ा है उसके वीडियोस हैं, और सांख्य दर्शन के। तो बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं जिनकी मदद से आप संस्कृत भाषा को बिल्कुल सरलता से, सुगमता से पढ़ सकते हैं। तो आपके भविष्य की अग्रिम शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं।